स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल Anshu Hacks में। दोस्तों अगर आप Dream11 में मैच लगाते हैं तो आपको वहाँ पे एक सेंटेंस आपको बहुत सुनने को मिलता होगा, credit up and down का। Credit up and down सुनने में तो बहुत ही सिंपल वर्ड है, लेकिन इसके पीछे का राज क्या है वो मैं आपको इस Video में आज बताने वाला हूँ। Credit up and down के बारे में अगर आप अच्छे से समझ गए तो आप Dream11 में आसानी से मैच जीत सकते हैं, क्योंकि credit up and down से आपको ये पता चल सकता है कि आज कौन सा प्लेयर मैच में चलने वाला है। इसका हिंट, ये कोई आपको मैं फेक नहीं बता रहा हूँ, ये आपको मैं Dream11 का जो हिंट होता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। Dream11 खुद हिंट देता है कि credit up and down से आपको ये आसानी से पता चल जाएगा कि आज के मैच में कौन सा प्लेयर चलने वाला है और आज के मैच में कौन सा प्लेयर नहीं चलने वाला है। Credit up and down को अगर आप अच्छे से जान गए तो आप Dream11 में एक grand league में एक अच्छी सी टीम बनाकर आसानी से मैच जीत सकते हैं। चलिए दोस्तों आपको आज हम बताते हैं credit up and down के बारे में, क्या इसका प्रोसेस है और क्या इसके रूल है और क्या है credit up and down, सब कुछ बताऊंगा इस एक Video में। सबसे पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को subscribe करिएगा, अगर Video आपको पसंद आता है तो Video को लाइक करिएगा और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, इससे आने वाले Video आप तक आसानी से पहुंचते रहें। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने Dream11 ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद Dream11 में जिस भी मैच में आपको मैच लगाना है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप देखिए बहुत सारे मैच के ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे अभी सुबह मैच होने वाला है, major league cricket T twenty का फाइनल मैच है, S E O versus M I N Y. इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, क्रिएट टीम पे क्लिक कर देना है। क्रिएट टीम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से जानना है credit up and down as per player. हम बात कर लेते हैं क्विंटन डिकॉक की। आपको यहाँ पे क्विंटन डिकॉक शो कर रहे हैं, आपको इनके प्रोफाइल पे सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे इनका जो पॉइंट है वो 364 है और क्रेडिट है जो वो 9 पॉइंट है। हम इसी क्रेडिट के बारे में बात करने वाले हैं। Credit up and down यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। ये देखिए यहाँ पे अगर आप स्टार्टिंग से जाएंगे तो इनका अगर आप क्रेडिट देखेंगे तो 9 पॉइंट है, 9 पॉइंट है और इनका लगभग सारे मैचों में 9 पॉइंट है। तो मतलब ये प्लेयर रेगुलर बेसिस पे अपना परफॉर्मेंस दे रहा है और Dream11 भी यही हिंट दे रहा है कि आप अगर आप टीम बना रहे हैं तो आप क्विंटन डिकॉक के साथ आसानी से जा सकते हैं, उसके साथ आपको रिस्क नहीं लेना है। इसी तरह से हम आगे के प्लेयर की बात कर लेते हैं, निकोलस पूरन की बात कर लेते हैं। निकोलस पूरन का भी आप क्रेडिट पॉइंट देखेंगे यहाँ पे 9 है। इनका भी आप जब स्टार्टिंग से जाएंगे यहाँ पे इनको 8.5 क्रेडिट पॉइंट दिया गया था।
इसके बाद देखिए इनके 8.5 है, तो 8.5 है, यहाँ पे इन्होंने 96 Dream11 पॉइंट दिए थे। तो इससे ये पता चलता है कि 8.5 जब तक था तो ये प्लेयर परफॉर्मेंस दे रहा था। और यहाँ पे आप देखिए सडनली इनको 9 क्रेडिट दे दिया गया है, जबकि उससे पहले इनके 8.5 थे तो उसमें उन्होंने 119 Dream11 पॉइंट दिए थे और ये ड्रीम टीम का भी हिस्सा थे। क्योंकि जैसे ही इनको 9 क्रेडिट दिया गया इनका परफॉर्मेंस डाउन हो गया, उस मैच में ये परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं और इनको सिर्फ माइनस एक पॉइंट मिला हुआ है उस मैच में। तो दोस्तों हमें इससे क्या पता चलता है कि यहाँ पे जैसे ही इनको 8.5 से 9 पॉइंट ले गया है, इनका परफॉर्मेंस यहाँ से गिर गया है, मतलब ये प्लेयर इस मैच में परफॉर्मेंस नहीं करने वाला है। अगर किसी भी प्लेयर का Dream11 ने क्रेडिट बढ़ाया है तो इसका मतलब है वो उस मैच में परफॉर्मेंस नहीं करने वाला है। इसी तरह से अगर हम बात कर लेते हैं और भी प्लेयरों की, आगे हम बात कर लेते हैं सिमरन हेटमायर का। यहाँ पे देखिए इनका Dream11 पॉइंट नौ है, 9 पे इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किए हैं, लेकिन कुछ मैचों में इनको बैटिंग नहीं मिली है और कुछ मैचों में ये फ्लॉप रहे हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों, टी एस के खिलाफ इनका क्रेडिट पॉइंट 8 कर दिया गया और इनको इस मैच में खेलने का अवसर नहीं मिला था, लेकिन इनका क्रेडिट यहाँ पे डाउन कर दिया गया है दोस्तों। तो डैम श्योर है कि Dream11 आपको ये हिंट दे रहा है कि आज के मैच में ये प्लेयर चलने वाला है और अच्छा खासा परफॉर्मेंस करने वाला है, ये Dream11 आपको हिंट दे रहा है। तो दोस्तों इस तरह से जो ये क्रेडिट पॉइंट है इसका आपको मैं रूल सिंपल समझा दे रहा हूँ। अगर किसी प्लेयर का क्रेडिट अप होता है तो समझ लीजिए वो प्लेयर परफॉर्मेंस नहीं करने वाला है। अगर किसी भी प्लेयर का क्रेडिट डाउन होता है वो प्लेयर परफॉर्मेंस करने वाला है आज के मैच में। क्रेडिट अप और डाउन का सिंपल ये मेथड है जिसको Dream11 आसान से शब्दों में आपको समझाना चाहता है। अगर आप इस शब्द को आसानी से समझ गए कि क्या होता है Dream11 credit up and down, तो आपको मैच लगाने में आसानी हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप जब भी टीम आपको बनाना हो तो प्लेयर के प्रोफाइल पर जाके उसके क्रेडिट को आपको अच्छे से देख लेना है कि कौन से मैच में प्लेयर का क्रेडिट जो है डाउन किया गया है और कौन से मैच में प्लेयर का क्रेडिट अप किया गया है। Credit up and down जानना बहुत ही कंपलसरी होता है। अगर आप इसको अच्छे से समझ गए तो आपको मैच लगाने में और मैच को जीतने में आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो दोस्तों जो भी प्रोसेस मैंने बताया उसको आपको फॉलो करना है और उसी तरह से आपको टीम बनाना है, उसी बिहाफ पे आपको प्लेयर सेलेक्ट करना है, तभी आप Dream11 में रैंक 1 ला सकते हैं grand league के अंदर।